हेलो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर जिसका नाम है Disha's Birthday. दिशा एक लड़की है, छोटी बच्ची है, आज जिसका बर्थडे है तो उसके बारे में ये एक चैप्टर है, एक छोटी सी स्टोरी आपको फ्रेम करके दी हुई है, आज हम इसे पढ़ेंगे। सबसे पहले स्टार्टिंग में है आपका creative corner. Look at the things and write their names. यहाँ पर नीचे आपको कुछ चीज़ें दी हुई हैं जिन्हें देखकर आपको उनका नाम नीचे जो स्पेस दिया हुआ है, जो जगह दी हुई है, उसमें लिखना है। Then आता है आपका अबाउट the lesson कि इस चैप्टर के अंदर ये जो लेसन आज हम रीड करेंगे इसके अंदर हमें क्या पढ़ने को मिलेगा। Disha is a little girl. Disha एक छोटी सी लड़की है। Today is her birthday. आज उसका बर्थडे है, आज उसका जन्मदिन है। She invited all her friends on her birthday. आज उसने अपने सारे फ्रेंड्स को अपने बर्थडे पर बुलाया हुआ है, अपने जन्मदिन पर इनवाइट किया हुआ है, बुलाया है। जैसे कि होता भी है, हम जब अपना हमारा जन्मदिन होता है तो हम अपने सारे दोस्तों को, अपने सारे फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को इनवाइट करते हैं, उन्हें बुलाते हैं। Let's also enjoy her birthday. तो चलिए आज हम भी दिशा का बर्थडे जो है एंजॉय करते हैं। Today it is fourth January. आज जो है चार जनवरी है, आज जो डेट है वो चार जनवरी है। It is sixth birthday of Disha. आज दिशा का छठा जन्मदिन है। She is very happy. वो अपने जन्मदिन को लेकर आज बहुत खुश है। Her mother is Miss Bharti and her father is Mister Devesh. उसकी जो मदर है उनका नाम है भारती और उनके उसके जो पिताजी हैं उनका नाम है देवेश। तो उसके पेरेंट्स जो है वो आज उसके साथ में है। She loves her parents very much. वो अपने पेरेंट्स से बहुत प्यार करती है। She has a brother also. उसका एक छोटा भाई भी है, एक भाई है उसका। His name is Dinesh. उसका नाम दिनेश है। His birthday falls on eighth February. और जो उसका भाई है उसका जन्मदिन जो है वो आठ फरवरी को आता है। On each birthday their parents give a grand party. और दोनों के जन्मदिन के दिन जो उनके पेरेंट्स हैं वो एक बहुत बड़ी पार्टी देते हैं, सेलिब्रेट करते हैं, सेलिब्रेशन करते हैं, जिसमें कि वो उनके सारे फ्रेंड्स को बुलाते हैं। ये हम सबके साथ ही होता है। आप भी जब आप लोगों का जन्मदिन आता होगा तो आपके पेरेंट्स उसके लिए कुछ अच्छे से अरेंजमेंट्स करते हैं, सेलिब्रेट करते हैं, क्योंकि एक खुशी का दिन होता है तो हम सब अपने बर्थडे को बहुत अच्छे से एंजॉय करते हैं। अब जो बर्थडे का दिन होता है उसमें हम सबसे पहले घर को सजाते हैं, एक बहुत अच्छी सी डेकोरेशन करते हैं।
तो यहाँ पर जो दिशा's ब्रदर दिनेश है has decorated the hall very beautifully. उसने जो हॉल है, जो मेन रूम है, जहाँ पर केक कटिंग का प्रोग्राम होगा, उस हॉल को बहुत अच्छे से सजाया हुआ है। There are many balloons of different colours. बहुत खूबसूरत, बहुत सारे अच्छे अच्छे बैलून से, रंग बिरंगे बैलून से, गुब्बारों से उसने घर को, पूरे इस हॉल को सजाया है। There are buntings and coloured lights also. बहुत सारी उसमें जो बंटिंग्स है, लटकन है, अलग अलग कलरफुल, हम झालर जैसे जो है वो लटकाई हुई हैं, खूबसूरत अलग अलग रंगीन लाइटें उसने जलाई हुई हैं। The chairs are well arranged और मेहमानों के बैठने के लिए चेयर्स को अच्छे से अरेंज कर कर लगाया हुआ है। There is a big table in the centre और कमरे के बीच में एक खूबसूरत सी बड़ी सी टेबल रखी हुई है। Her father has brought a birthday cake from the baker. उसके जो पिताजी हैं, जो उसके फादर हैं, वो बेकर की शॉप से एक बड़ा सा केक लेकर आए हैं। It is very big and nice, जो कि बहुत बड़ा और बहुत खूबसूरत केक है। Happy birthday to Disha is written on this lovely cake और उस खूबसूरत से केक के ऊपर एक छोटा सा टैग लगा हुआ है जिस पर कि हैप्पी बर्थडे दिशा इस तरह से लिखा हुआ है। There are six candles put on the cake और जो केक है उस पर सिक्स कैंडल्स लगाई हुई हैं, मोमबत्तियाँ लगाई हुई हैं। They all are lightened, वो सब की सब जल रही हैं। Disha will blow them out और जो दिशा है जिसका कि आज जन्मदिन है वो उन्हें बुझाएगी। All her friends have arrived, उसके सारे फ्रेंड्स जो हैं वो आ गए हैं। They have brought beautiful gifts for Disha. वो सब दिशा के लिए बहुत सारे खूबसूरत से तोहफे लेकर आए हैं। जब किसी का जन्मदिन होता है तो उसमें हमें बहुत सारे तोहफे मिलते हैं, हम तोहफे देते हैं अपने फ्रेंड्स को। तो उसी तरह से दिशा का आज जन्मदिन है तो उसके सारे फ्रेंड्स ने उसको बहुत सारे गिफ्ट्स ला कर दिए हैं। Now the party begins और अब पार्टी शुरू हो चुकी है क्योंकि केक कट चुका है, सारे फ्रेंड्स आ चुके हैं, केक कट चुका है, तो अब सब लोग पार्टी को एंजॉय कर रहे हैं। All friends take the feast well, तो जो उसमें खाने के लिए चीज़ें रखी गई हैं वो सब लोग खा रहे हैं, अच्छे से एंजॉय कर रहे हैं। They are singing and dancing, all are happy. तो उसके जो सारे फ्रेंड्स हैं वो बहुत खुश हैं सबके सब, वो गाना गा रहे हैं, डांस कर रहे हैं और पार्टी को अच्छे से एंजॉय कर रहे हैं और वो सब लोग दिशा के बर्थडे में आकर बहुत खुश हैं।